तो आज हम वेक्टर का अगला पार्ट, अगला पार्ट का मतलब क्या हुआ, वेक्टर में हम मल्टीप्लिकेशन ऑफ वेक्टर बता रहे थे। तो मल्टीप्लिकेशन में आपका हम डॉट प्रोडक्ट या स्केलर प्रोडक्ट के बारे में बताए और उसका सारा प्रॉपर्टी बता दिए। उससे जितना भी न्यूमेरिकल बन सकता था वो हर एक टाइप का प्रॉपर्टी आप लोग देखे इसके प्रीवियस वीडियो में। आज हम अगला टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं, वो क्या है, क्रॉस प्रोडक्ट और वेक्टर प्रोडक्ट। जैसा कि नाम से ही आप लोगों को लग रहा होगा, क्रॉस वेक्टर प्रोडक्ट मतलब अगर दो वेक्टर को मल्टीप्लाई करें, करें और जो उसका प्रोडक्ट अगर वेक्टर ही आएगा तो उसके, उसको क्या बोलिएगा, वेक्टर प्रोडक्ट। बीच में साइन क्या पड़ेगा, क्रॉस का पड़ेगा, इसलिए इसका दूसरा नाम क्या होगा, क्रॉस प्रोडक्ट। स्केलर प्रोडक्ट में क्या था, अगर कोई क्वांटिटी स्केलर आया, रिजल्ट प्रोडक्ट दो वेक्टर का प्रोडक्ट अगर स्केलर आया तो उसमें क्या था, केवल मैग्नीट्यूड बताए। ए डॉट बी का मैग्नीट्यूड क्या था, simply A B cos theta. कहीं भी डायरेक्शन को जिक्र हम नहीं किए थे कि ए डॉट बी का डायरेक्शन क्या होगा, क्योंकि कैसा क्वांटिटी था, स्केलर। तो आज चलिए हम क्रॉस प्रोडक्ट या वेक्टर प्रोडक्ट के बारे में बताने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आपका एक फिगर बना देते हैं। एक मान लीजिए प्लेन है, बोर्ड जिस पर हम लिख रहे हैं, देख रहे हो, जिस पर हम फिगर बना रहे हैं, क्या है, प्लेन है। और उसमें भी एक प्लेन हम कंसीडर किए, एक वेक्टर ए और एक वेक्टर क्या लिया, बी। इस प्लेन में बीच का एंगल क्या है, मान लीजिए थीटा। अगर ए और बी का प्रोडक्ट ए क्रॉस बी लिख रहे हैं तो सबसे पहला चीज कैसा क्वांटिटी हुआ, वेक्टर क्वांटिटी हुआ। अब वेक्टर क्वांटिटी हुआ तो इसमें दो चीज हो जाएगा। पहला आपका क्या होगा, मैग्नीट्यूड होगा। सेकेंड इसमें क्या बताना होगा, डायरेक्शन बताना होगा। तो इसका जो मैग्नीट्यूड होगा, ए का मैग्नीट्यूड इंटू बी का मैग्नीट्यूड इंटू साइन थीटा, या सिंपली लिखिएगा तो A B sine theta. A B sine theta जो मैग्नीट्यूड होगा क्या होगा, स्केलर होगा। अब इसको वेक्टर बनाने के लिए एक इसमें मल्टीप्लाई कर दिए यूनिट वेक्टर। ये कैरेट का साइन दिया हुआ है, ये कैसा वेक्टर है, यूनिट वेक्टर है। यूनिट वेक्टर यही इसका डायरेक्शन देगा, ऐसे समझिए यूनिट वेक्टर। ऐसा यूनिट वेक्टर जो इस प्लेन पर क्या है, परपेंडिकुलर है। एन बराबर क्या है, एक यूनिट वेक्टर Perpendicular to the plane containing vector A and vector B. एक ऐसा यूनिट वेक्टर लिया गया जो दोनों पर परपेंडिकुलर या प्लेन पर परपेंडिकुलर है। प्लेन को हम समझा रहे हैं, इसका डायरेक्शन क्या होगा। अगर आप बोलते हैं कि कोई वेक्टर प्लेन पर परपेंडिकुलर है, मान लीजिए एक कागज है, कागज में देखिए इसमें अगर हम इसको डाल दिए तो ये मार्कर जो हो गया इस कागज के प्लेन पर क्या हुआ, परपेंडिकुलर। यहां से जितना भी लाइन ड्रॉ करेंगे, जितना भी लाइन ड्रॉ करेंगे सब पर ही मार्कर क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा। तो आपका एन एक यूनिट वेक्टर है जो दोनों पर क्या है, परपेंडिकुलर है। उस प्लेन पर परपेंडिकुलर मीन एन क्या होगा, perpendicular A perpendicular to B. अब जैसा इसमें ठीक है एन से, अब फाइनली आप क्या समझे, देखिए ए क्रॉस बी क्या हुआ, finally A B sine theta unit vector N. अगर आप इसका मैग्नीट्यूड लीजिएगा, मॉडुलस लीजिएगा तो क्या होगा, A B sine theta N. N का अपना मैग्नीट्यूड क्या होता है यूनिट वेक्टर का, वन। तो ए क्रॉस बी मॉडुलस लगाने का मतलब हुआ एक क्वांटिटी, कैसा क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है। अब जैसा डायरेक्शन के बारे में बताते हैं, क्रॉस प्रोडक्ट का डायरेक्शन क्या होगा अलग से देखिए। Direction of, direction of A cross B, ये तो बोल दिए कि यूनिट वेक्टर प्लेन पर परपेंडिकुलर, तो प्लेन पर परपेंडिकुलर तो क्या इनवर्ड की आउटवर्ड, ये तो समझाना जरूरी है। अब देखिए कैसे इसका डायरेक्शन लेते हैं, A cross B, A vector B vector, इसका जो डायरेक्शन लेते हैं राइट हैंड रूल है, जिससे हम लिख रहे हैं, कौन हाथ है आपका, देखिए राइट हैंड है। इसका डायरेक्शन कैसे लीजिएगा, देखिए अगर हमको ए क्रॉस बी का डायरेक्शन लेना है, इसका डायरेक्शन ए क्रॉस बी का डायरेक्शन लेना है तो देखो क्या करोगे, ये आपका राइट हैंड हुआ, तो राइट हैंड को ऐसा फैलाइए और इसको कर्ल कीजिए, मोड़िए, किस डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में थीटा डिक्रीज करेगा, मतलब ए से ए क्रॉस बी है, यहां समझिए, इस कर्ल को क्या कर रहे हैं, अपना उंगली को कर्ल कर रहे हैं, मोड़ रहे हैं बाकी को, और अंगूठा को ऐसे रख रहे हैं। तो ये अंगूठा इसके प्लेन पर क्या हुआ, परपेंडिकुलर हुआ और क्या हुआ, आउटवर्ड हुआ। ऐसे देखिए आउटवर्ड, बाहर की लगा। तो ए क्रॉस बी ए क्रॉस बी का जो डायरेक्शन होगा, एन दिया एक ऐसा यूनिट वेक्टर है, unit vector perpendicular to the plane इस फिगर के अनुसार, एंड आउटवर्ड, किधर लगा, बाहर की ओर लगा। अब समझिए राइट, राइट हैंड रूल से बी क्रॉस ए का डायरेक्शन समझिए। हमको स्टार्ट कहां से करना है, बी से, जाना है किधर, ए की ओर। अब इसको समझिए, ये अब अपना अंग, ये राइट हैंड लिए, यहां लिया है, और इसको मोड़ना है थीटा डिक्रीजिंग, माने बी टू ए जाना है। तो हमारा अंगूठा किधर जा रहा है, देख रहे हैं, देख रहे हैं, इनवर्ड जा रहा, अंदर की ओर जा रहा है। तो अगर बी क्रॉस ए ले रहे हैं तो इसका जो यूनिट वेक्टर एन होगा वो कैसा होगा, यूनिट वेक्टर होगा perpendicular to the plane and inward, अंदर की ओर लगेगा। आपका प्रैक्टिकली ऐसे भी समझ सकते हैं। देखिए ये फिगर है, एक कागज क्या है, प्लेन है, प्लेन में एक वेक्टर क्या खींचा हुआ ए, और दूसरा वेक्टर क्या खींचे हुए हैं बी। हमको ए क्रॉस बी का लेना है, तो ये जो आपका राइट हैंड है इसको चारों उंगली को कर्ल कीजिए, मोड़िए, किधर ले जाइए, बी की ओर। बी की ओर ले जाइएगा, थीटा का वैल्यू घटेगा। ये, ये अंगूठा क्या हुआ, प्लेन पर परपेंडिकुलर हुआ, और किधर हुआ, आउटवर्ड हुआ। अब सेकेंड आइए, अगर हमको बी क्रॉस ए लेना है, बी, बी से किधर जाना है, ए की ओर जाना है, तो आपका ये प्रैक्टिकली समझाते हैं। देखिए ये अंगूठा प्लेन पर परपेंडिकुलर हुआ, इसको कर्ल कीजिए चारों उंगली को, किधर ले जा रहे हैं, बी, बी देख रहे हैं, तो ये अंगुली क्या हुआ, इस कागज के प्लेन पर परपेंडिकुलर है और किधर लग रहा है, इनवर्ड लग रहा है। और इसमें क्या हुआ देखिए, ऐसे था ये तो, और इसको ऐसे कर्ल करके इधर ले गए, अंगूठा किधर गया, बाहर, कागज के प्लेन पर ये भी क्या हुआ, परपेंडिकुलर हुआ। तो डायरेक्शन आप समझ गए ए क्रॉस बी का, दोनों साइड ए क्रॉस बी ले या क्या ले, बी क्रॉस ए ले। तो अगर यहाँ इस फिगर में हम ए क्रॉस बी लिए थे तो प्लेन पर परपेंडिकुलर हुआ और आउटवर्ड हुआ। फाइनली आप क्या समझे, A cross B A B sine theta unit vector N, ये मान लीजिए मल्टीप्लाई करेंगे तो एक नया वेक्टर कोई आया सी। एन क्या है, परपेंडिकुलर ए परपेंडिकुलर बी, या बोल सकते हैं C perpendicular A C perpendicular B.
और सी क्या होगा? प्लेन पर परपेंडिकुलर होगा। ए क्रॉस बी आउटवर्ड हुआ, बी क्रॉस ए लिए तो इनवर्ड हुआ। अगर कहीं आपका इसका मॉडुलस लीजिएगा तो सिंपली क्या लिखेंगे? ए बी साइन थीटा लेंगे। अब आइए प्रॉपर्टीज, पहला ये ए क्रॉस बी, हम दोनों लिख देते हैं, A B sine theta unit vector N, लेकिन ए क्रॉस बी का मॉड तब क्या होगा? A B sine theta. Simply क्या होगा? A B sine theta. पहला ये साइन थीटा का मैक्सिमम वैल्यू कितना होता है आपका? वन होता है। वन किस एंगल पर होता है? 90 डिग्री पर। दी मैग्नीट्यूड ऑफ, मैग्नीट्यूड लिख रहे हैं हम, देखिए, ऑफ ए क्रॉस बी, ये क्या होगा? मैक्सिमम if theta मतलब angle between A and B is कितना डिग्री? 90 डिग्री। साइन 90 का वैल्यू वन, वन क्या है? मैक्सिमम वैल्यू है, ये मैक्सिमम वैल्यू हुआ, इसलिए ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड सिंपली क्या हुआ? ए बी। और यही चीज आपको डॉट में बोलेगा तो डॉट में कॉस थीटा था, कॉस थीटा का भी मैक्सिमम वैल्यू वन होगा जब थीटा का वैल्यू कितना डिग्री होगा? Zero degree. सेकेंड आइए, अगर आपका दो वेक्टर सेम डायरेक्शन में हो या पैरेलल हो, if two vectors are in the same direction, एक ही डायरेक्शन में हो और पैरेलल टू ईच अदर, एक दूसरे के क्या हो? पैरेलल होगा। अगर अगर दो वेक्टर सेम डायरेक्शन में हो या पैरेलल हो, जैसे ऐसा हो A vector B vector, theta का वैल्यू कितना हुआ? Zero degree, sine zero का वैल्यू क्या होगा? जीरो, इसलिए ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा? जीरो होगा। समझिए। सेकेंड, थर्ड में आइए। थर्ड में क्या है, उसमें एक प्रॉपर्टी था डॉट प्रोडक्ट में कि ए डॉट ए करने से उसका वैल्यू मॉडुलस के स्क्वायर के बराबर आता है। अब इसमें देखिए क्या आएगा, the cross product of a vector with itself, अपने साथ अगर करते हो तो इसका वैल्यू जीरो हो जाएगा। क्यों जीरो होगा? देखिए ए क्रॉस ए, इस फार्मूला में पुट कीजिए, ए फिर ए, ए और ए के बीच का एंगल कितना डिग्री? जीरो, साइन जीरो का वैल्यू जीरो, इसलिए टोटल क्या हो गया? जीरो हो गया। ए क्रॉस ए जीरो।
फोर्थ प्रॉपर्टी आते हैं, डॉट प्रोडक्ट दो वेक्टर का ए डॉट बी और बी डॉट ए क्या था, इक्वल था, लेकिन क्रॉस में इक्वल नहीं होगा, इक्वल होगा आगे हमको साइन क्या देना पड़ेगा, माइनस। तो इसको कौन रूल बोलेंगे, कम्यूटेटिव तो है विथ निगेटिव साइन, तो इसको बोला जाता है एंटी कम्यूटेटिव। मतलब क्या समझे, इसको प्रूफ करके दिखाते हैं। फोर्थ में the cross product of two vectors is anti commutative. Means anti commutative मतलब ए क्रॉस बी बराबर होगा minus B cross A. Bracket इसलिए दिए, ब्रैकेट नहीं दीजिएगा तो लगेगा माइनस वेक्टर बी गुना ए है, है तो बी, माने होल में आपका क्या है, माइनस का साइन। इसका प्रूफ देखिए, अभी हम डायरेक्शन समझाए थे उसी से प्रूफ कर देंगे। प्रूफ देखिए, ए वेक्टर ए, ए वेक्टर क्या है, बी थीटा। पहले हम ए क्रॉस बी निकालते हैं, A cross B, A B sine theta unit vector N. अभी डायरेक्शन समझिए फिर से, इसको ऐसे कर्ल करिए, अंगूठा हमारा किधर जा रहा है, बाहर की ओर जा रहा है, आउटवर्ड है। एक यूनिट वेक्टर एन माने परपेंडिकुलर टू दी प्लेन है एंड आउटवर्ड है। अब आइए बी क्रॉस ए निकाल रहे हैं, तो यहां लिखा बी ए। अब यहां से लेना है बी क्रॉस ए, तो आप अंगूठा इस हमारा किधर जा रहा है, इनवर्ड जा रहा है, अंदर की ओर जा रहा है, इसको मोड़ने से। तो अगर इस डायरेक्शन में बाहर में हम यूनिट वेक्टर क्या डालिए, एन, उसके अपोजिट डायरेक्शन रहेगा तो क्या लेंगे, माइनस वेक्टर ए। तो बी साइन थीटा यहां पर क्या दीजिएगा, माइनस यूनिट वेक्टर एन, मतलब minus A B sine theta unit vector N. ये वैल्यू और ये वैल्यू सेम है, अंतर क्या हुआ, माइनस का हुआ। इसलिए फाइनली क्या प्रूफ हुआ कि A cross B equal to minus B cross A. तो क्रॉस प्रोडक्ट दो वेक्टर का क्या होता है, एंटी कम्यूटेटिव होता है। अब आते हैं मेन प्रॉपर्टीज का, आई जे के आपका जो यूनिट वेक्टर का है उसके बीच में क्रॉस प्रोडक्ट का वैल्यू। फाइव नंबर में आइए, cross product between two unit vectors.
यूनिट वेक्टर क्या है? आई जे के। देखिए फिर घर से समझिए, इधर एक्स एक्सिस, इधर क्या लिए वाई एक्सिस, इधर क्या लेते हैं जेड एक्सिस। एक्स के तरफ यूनिट वेक्टर क्या लिया आई, इधर क्या लिए जे, इधर यूनिट वेक्टर क्या लिया के। आई जे के तीनों क्या है? म्यूचुअली परपेंडिकुलर यूनिट वेक्टर है और तीनों का मैग्नीट्यूड, आई का मैग्नीट्यूड, जे का मैग्नीट्यूड, के का मैग्नीट्यूड इक्वल टू क्या है? वन। और आई जे का बीच का एंगल 90, ये 90, ये क्या है? 90 डिग्री है। दो कोई भी दो वेक्टर लीजिएगा, बीच का एंगल कितना डिग्री होगा? 90 डिग्री होगा। फर्स्ट आते हैं हम सिमिलर वाला, ये वाला फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है। क्या ध्यान रखना है? A cross B, A modulus, B modulus, sine theta, unit vector N. पहला टाइप का आते हैं आई क्रॉस आई, सिमिलर है, सिमिलर यूनिट वेक्टर के बीच का क्रॉस प्रोडक्ट निकाल रहे हैं। इससे मिलाइए, ए के जगह पर आई, बी के जगह पर भी आई है, तो क्या भरिएगा? आई, फिर आई, आई अपने साथ क्या एंगल बनाएगा? जीरो। यूनिट वेक्टर एन कुछ भी दीजिए अभी, T one one sine zero zero N, total value क्या कर दिया? जीरो। जब आपका आई क्रॉस आई जीरो हुआ तो सिमिलरली जे क्रॉस जे या के क्रॉस के लीजिएगा तो इसका भी वैल्यू क्या आएगा? Zero. Means I cross I, J cross J, K cross K equal to zero. और डॉट में क्या था? I dot I, J dot J, K dot K का वैल्यू क्या आया था? वन। जब कंपेरिजन कीजिए दोनों में। अब आइए मेन आपको समझना, अलग अलग लेते हैं, आई जे लेंगे, जे के लेंगे तो क्या होगा? देखो पहला बी नंबर में आई क्रॉस जे मिलाइए, ए के जगह पर आई, बी के जगह पर क्या है? जे है। इसमें पुट कीजिए आई का मॉडुलस फिर जे का मॉडुलस। आई और जे का बीच का ये एंगल कितना डिग्री है? 90 डिग्री है। तो यहाँ क्या भरिएगा? साइन 90। और इस पर आप ध्यान दीजिए, ये क्या है? पहला यूनिट वेक्टर, दूसरा ये ऐसा यूनिट वेक्टर जो परपेंडिकुलर ए परपेंडिकुलर बी, ये तीन प्रॉपर्टीज होना चाहिए। ये आपका देखिए प्रॉपर्टीज के पे है कि नहीं है। थर्ड जो यूनिट वेक्टर के है, पहला यूनिट वेक्टर तो है ही है के, आई पर भी परपेंडिकुलर होगा और किस पर होगा? जे पर भी होगा। तो एन के जगह पर आप क्या भरिएगा? के। तो U one, U one, U one, K, तो क्या वैल्यू आया? के।
तो I cross J equal to K one नहीं आएगा। अगर इसका मॉडुलस लीजिएगा कि आई क्रॉस जे का मॉडुलस, तब आप बोल सकते हैं कि इसका मॉडुलस क्या होगा, वन, क्योंकि क्रॉस प्रोडक्ट दो वेक्टर का कैसा क्वांटिटी होता है, वेक्टर क्वांटिटी होता है, ये ध्यान रखिएगा। तो आई क्रॉस जे आपका हुआ के। अब आइए अगला, जब ये आई क्रॉस जे के आया तो अगर इसको उल्टा लिख दें कि जे क्रॉस आई, तो अभी आपको बताएं एंटी कम्यूटेटिव, तो इसका वैल्यू क्या होगा, के, माइनस के। तो किसमें प्लस होगा किसमें माइनस होगा, देखिए एक ऐसे एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर दीजिए, I cross J third vector क्या हुआ के, अगला क्या आएगा जे क्रॉस के, तीसरा क्या बचा आई, फिर क्या होगा के क्रॉस आई, तीसरा क्या होगा जे। और इसका अगर उल्टा लिखा हुआ है जे क्रॉस आई क्या होगा माइनस के, के क्रॉस जे क्या होगा माइनस आई, आई क्रॉस के क्या होगा माइनस जे। इसको और भी हम समझा देते हैं, देखिए याद रखने का तरीका क्या है, I cross I J cross J K cross K तो वैल्यू जीरो है। मान लीजिए तीन वेक्टर है आई जे के, ये डायरेक्शन क्या है एंटी क्लॉकवाइज, आई जे लोगे तो तीसरा क्या लीजिएगा के, जे क्रॉस के लेंगे तो थर्ड का यूनिट वेक्टर बचा आई, और के क्रॉस आई लेंगे तो थर्ड यूनिट वेक्टर क्या बचा जे। और अगर आप क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमिएगा तो सब में वैल्यू में आगे क्या लगा दीजिएगा, माइनस लगा दीजिएगा। क्लॉकवाइज माने क्या हुआ, जैसे जे क्रॉस आई तो माइनस के, आई क्रॉस के तो क्या होगा माइनस जे, के क्रॉस जे क्या होगा माइनस आई। समझ में आ गया। अब इसका लास्ट एक प्रॉपर्टी कंपोनेंट फॉर्म में उसको बता रहे हैं। आपका कितना ही था फाइव, सिक्स नंबर जाइए, इस फॉर्म में रहेगा A one I, A two J, A three K, B vector है B one I, B two J, B three K. अब आपको ए क्रॉस बी का वैल्यू निकालना है, ए क्रॉस बी। इसका देखिए मेथड फर्स्ट जनरल टाइप से गुना करके बताते हैं, जनरल गुना, उसमें बहुत जल्द लंबा टाइम लगेगा। फिर एक क्रॉस मल्टीप्लिकेशन बताइएंगे, इससे आप तीनों में गुना करते हैं तो क्या लिखेगा A one B one I cross I, फिर A one B two I cross J plus A one B three I cross K, इससे गुना कर दीजिए, A two B one J cross I, A two B two J cross J plus A two B three J cross K, फिर इसे कीजिए plus A three B one K cross I plus A three B two K cross J plus A three B three K cross K. इस मेथड से हम नहीं सॉल्व करेंगे, मैंने हम मिला देते हैं कि ये भी एक जनरल मेथड हुआ, इसका वैल्यू जीरो, इसका वैल्यू जीरो, इसका वैल्यू जीरो। अब सबका वैल्यू हम पुट कर रहे हैं, A cross B, A one B one ये value zero, A one B two, देखिए आई जे थर्ड वेक्टर क्या हुआ K plus A one B three I K, उल्टा है के आई होना चाहिए था तो ये आपको minus J plus A two B one उल्टा है, इसको क्या देगा minus K plus A two B two, ये क्या हुआ zero, A two B three J cross K सीधा है I plus A three B one third vector क्या हुआ J plus A three B two, ये उल्टा लिखा हुआ रिवर्स एंटी क्लॉक क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है तो minus I plus A three B three, ये क्या हुआ जीरो। अब इसको कलेक्ट कीजिए, इस मेथड से सॉल्व नहीं कीजिए, बहुत लंबा टाइम लगा हमको। आई को कॉमन लीजिए, प्लस को एक देखिए यहाँ पर प्लस में यहाँ क्या है माइनस है, A two B three minus A three B two. J को कॉमन लीजिएगा, जे में क्या है A three B one minus A one B three. K को कॉमन कर रहे हैं, के एक जगह प्लस में क्या है A one B two minus A two B one. ये तो हो गया लंबा मेथड, लॉन्ग मेथड हुआ। अब इसका शॉर्ट मेथड देखिए, जो उसी वैल्यू को हम डायरेक्ट वैल्यू कैलकुलेट कर लेंगे, इसको हम रहने देते हैं। ये जो वैल्यू आया ए क्रॉस बी ऐसे करके मल्टीप्लाई नौ बार गुना करके, और इससे डायरेक्ट आता है कि नहीं दिखाते हैं। ए क्रॉस बी, पहले यहाँ पर भरिए आई जे के, फर्स्ट वेक्टर का कोफिशिएंट ले लो A one A two A three, दूसरा का ले लो B one B two B three. अब आइए इसका वैल्यू इधर देखिए, आई लिया, इसको छोड़ दो, इसके नीचे वाला छोड़ दीजिए, एरो मार दे रहे हैं। फर्स्ट इधर से मल्टीप्लाई कीजिए और सेकेंड इधर से मल्टीप्लाई करके माइनस कर दीजिए, तो क्या होगा A two B three minus A three B two, अगला में आप माइनस लगा दीजिए, रूल है वही काम कीजिए, बीच वाला छोड़ दिए, पहले इधर से गुना करो, इधर से करोगे तो A one B three minus A three B one. K को लीजिए, के में फिर प्लस, वही काम इसको छोड़ देना है, इधर से जाइए A one B two minus A two B one. अब ये दोनों को हम मिलाते हैं, टैली करा रहे हैं कि दोनों सेम आ रहा है कि नहीं। फर्स्ट ब्रैकेट देखो, फर्स्ट ब्रैकेट में सेम है, थर्ड ब्रैकेट पहले चेक करो सेम है, सेकेंड में बोलोगे उल्टा, लेकिन यहाँ पर क्या है, माइनस है। इसको हम आगे और पीछे कर दें तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, प्लस आ जाएगा। जैसे मान लीजिए आप लिखे minus three A minus B, इसको तो ये भी लिख सकते हैं प्लस बी माइनस ए, तो दोनों वैल्यू सेम है। अगर इसमें माइनस कॉमन लेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगा। तो इसका जो भी आपका क्रॉस प्रोडक्ट का क्वेश्चन आएगा तो ये जो मेथड सेकेंड हुआ उसी से आप सॉल्व कीजिएगा। जैसे एक एग्जाम्पल आते हैं, ए का value three I plus two J minus मान लो थ्री के, बी आपका टू आई प्लस थ्री या माइनस कर देते हैं minus three J plus two K है। आपको बोला गया कि ए क्रॉस बी का वैल्यू आप कैलकुलेट कीजिए। यही मेथड से क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से देखो, यहाँ लिख दिया आई जे के, यहाँ भरिए three two minus three, two minus three two. अब आते हैं आई लिया, ध्यान दीजिएगा इस पर ध्यान दीजिए, फर्स्ट वाला में ये वाला को आप छोड़िए, ऐसे मल्टीप्लाई कीजिए, कितना हुआ फोर, ऐसे मल्टीप्लाई कीजिए, माइनस इंटू माइनस क्या हुआ प्लस, उसको फिर माइनस कर दो, जे को माइनस ले लो, ये बीच वाला छोड़ दीजिए सिक्स, और ऐसे मल्टीप्लाई कीजिए तो माइनस सिक्स, और यहाँ माइनस कीजिएगा तो माइनस माइनस क्या हो गया प्लस सिक्स। अब के को लीजिए, ये वाला छोड़ दीजिए, ऐसे मल्टीप्लाई कीजिए, माइनस नाइन और माइनस फोर। अब सॉल्व कीजिए, यहाँ से क्या आया equal to minus five I minus twelve J और माइनस थर्टीन के, यही वैल्यू आया ए क्रॉस बी का। समझ में आ गया? तो ए क्रॉस बी जो हम सॉल्व करेंगे यही क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का इसी मेथड से सॉल्व करेंगे। एक क्वेश्चन और बता देते हैं, चलिए। तो A two I plus two J minus K, B मान लीजिए three I minus two J plus two K. अब आइए ए क्रॉस बी का वैल्यू निकालना है, ए क्रॉस बी पहले यहाँ भर दो आई जे के, फर्स्ट का कोफिशिएंट भरो two two minus one, three minus two two, अब आइए आई ए छोड़ दीजिए, ऐसे कीजिए फोर, और ये मल्टीप्लाई कीजिए तो क्या हुआ, प्लस टू, माइनस करो माइनस टू। जे को लीजिए, बीच वाला छोड़िए, ऐसे गुना कीजिए फोर, ऐसे गुना कीजिए माइनस थ्री, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस थ्री। के को लीजिएगा के तो माइनस फोर, अब माइनस क्या होगा सिक्स, तो यहाँ से क्या आया two I minus seven J minus ten K, यही वैल्यू आ गया। कभी कभी क्या होगा कि ए क्रॉस बी निकाल लीजिए तो A cross B vector quantity आया, और इसका अगर बोला मॉडुलस निकालिए ए क्रॉस बी, तो ए क्रॉस बी मान लीजिए ए निकला तो मॉडुलस तो आप निकालिए सकते हैं, अंडर रूट कर दीजिएगा, टू का स्क्वायर माइनस सेवन का स्क्वायर माइनस टेन का स्क्वायर, सॉल्व कीजिए, यहाँ से फोर, ये हो गया फोर्टी नाइन प्लस हंड्रेड, इसको जोड़िए under root one five three. तो कोई भी वेक्टर का अगर दो क्रॉस प्रोडक्ट हो या डॉट, अगर मॉडुलस लेते हैं तो मॉडुलस कैसा क्वांटिटी होगा, स्केलर क्वांटिटी होगा। तो उम्मीद है आप ए क्रॉस बी का मतलब समझ गए अच्छा से, इसका फिजिक्स में बहुत जगह अप्लाई करेंगे। ए क्रॉस बी का जो डायरेक्शन लेते हैं राइट हैंड रूल से लेते हैं। अगर ए क्रॉस बी लेना है तो ए, ये जो अंगुली है उसको ए पर रखिए और इसको कर्ल कीजिए, कर्ल किधर कीजिए, जिधर थीटा डिक्रीजिंग करेगा और आपका जो अंगूठा है थंब जिधर जाएगा वही उसका ए क्रॉस बी का क्या देगा, डायरेक्शन देगा। अगर बी क्रॉस ए आइए तो पहले बी से स्टार्ट कीजिएगा, किधर मूव कीजिएगा ए की ओर, और जिधर आपका थंब मूव करेगा उसी वही उसका डायरेक्शन होगा। तो इस ढंग से हम वेक्टर का आज क्रॉस प्रोडक्ट आप लोगों को समझा दिए। Thank you.